महाराष्ट्र में निवेश और रोजगार का रोना ठाकरे और शरद पवार गुट तब से रो रहा है जब से एकनाथ शिंदे महाराष्ट्र के मुख्यमंत्री बने हैं। हालांकि पिछले ढाई साल में ठाकरे पवार ने कितना निवेश करवाया, महाराष्ट्र में कितने रोजगार दिए, इस पर उन्होंने हमेशा से ही चुप्पी साध रखी है। अलबत्ता अब बतौर cm एकनाथ शिंदे ने महाराष्ट्र को कितने बड़े पैमाने पर निवेश दिलवाने की योजना पर काम किया है, जिससे ठाकरे पवार की बोलती बंद हो चुकी है। कितने बड़े पैमाने पर महाराष्ट्र में निवेश होने वाला है, इस रिपोर्ट में हम जानेंगे। इसके साथ ही हम गर्त में जाती congress पार्टी को लेकर भी विश्लेषण करेंगे कि आज महाराष्ट्र में congress पार्टी को बहुत बड़ा झटका लगा है। दरअसल चुनाव लड़ने के लिए congress पार्टी अपने जिन नेताओं को टिकट दे रही है, वो नेता भी सोनिया गांधी और राहुल गांधी को भाव तक नहीं दे रहे, उल्टा congress पार्टी को झटके पर झटके दे रहे हैं। इसके अलावा महाराष्ट्र के एक विधायक ने uddhav thackeray के खिलाफ में बहुत ही गंभीर आरोप लगाए हैं। दरअसल एक विधायक ने साफ तौर पर कहा है कि ठाकरे ने उसके खिलाफ में बहुत बड़ी और घिनौनी साजिश रची है। इस एवज में उन्होंने cm एकनाथ शिंदे से जांच की गुहार लगाने की भी बात कही है। इन तीनों ही मामलों को लेकर के हम सिलसिलेवार तरीके से चर्चा करेंगे इस रिपोर्ट में और समझने की कोशिश करेंगे कि आखिरकार महाराष्ट्र का सियासी मिजाज क्या है इन तीनों मसलों को लेकर के। लेकिन उससे पहले आपसे विनम्र निवेदन है कि चैनल को सब्सक्राइब कर लें और अगर आपको वीडियो पसंद आए तो लाइक जरूर करें। सबसे पहले दोस्तों हम बात कर लेते हैं महाराष्ट्र में बड़े पैमाने पर होने जा रहे निवेश की। मुख्यमंत्री एकनाथ शिंदे स्विट्जरलैंड के दावोस जा रहे हैं, जहां वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम के प्लेटफॉर्म पर विदेशी निवेशकों को संबोधित करेंगे। माना जा रहा है कि वहां पर 1,40,000 करोड़ रुपए के एमओयू पर हस्ताक्षर करेंगे। साथ ही महाराष्ट्र में निवेश करने के लिए निवेशकों और उद्योगों के प्रमुखों के साथ में बातचीत होगी। पहले मुख्यमंत्री के साथ में उप मुख्यमंत्री devendra fadnavis भी दावोस जाने वाले थे, लेकिन प्रधानमंत्री narendra modi के mumbai दौरे के चलते उन्होंने अपना नाम वापस ले लिया। अब मुख्यमंत्री के साथ में उद्योग मंत्री उदय सामंत और वरिष्ठ अधिकारी जा रहे हैं। मुख्यमंत्री कार्यालय के मुताबिक शिंदे रविवार यानी कि 15 जनवरी को mumbai से ज्यूरिख के लिए रवाना होंगे। सोमवार 16 जनवरी को महाराष्ट्र पवेलियन का उद्घाटन करेंगे, जहां विभिन्न क्षेत्रों के नामी उद्योगों के साथ भी एमओयू साइन किया जाएगा। वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम के centre for new economy and society and urban transformation के प्रमुख भी मुख्यमंत्री एकनाथ शिंदे के साथ में मुलाकात करेंगे। मंगलवार यानी कि 17 जनवरी को मुख्यमंत्री लग्जमबर्ग के प्रधानमंत्री, जॉर्डन के प्रधानमंत्री, सिंगापुर के सूचना और दूरसंचार मंत्री, बैंक ऑफ जापान, सऊदी अरब के उद्योग व खान जो मंत्री हैं और Swiss India chamber of commerce के साथ में मुलाकात करेंगे। उसी दिन cm शहरों के विकास के लिए बदलते परिवेश की चुनौतियों और पर्यावरण के अनुकूल सतत विकास पर बोलेंगे। स्नेह भोज का आयोजन भी किया गया है, जिसमें उद्योग, राजनीतिक सहित अन्य विभिन्न क्षेत्रों के 100 से डेढ़ सौ हस्तियों को आमंत्रित किया गया है। केंद्रीय मंत्री भी शामिल होंगे। अब दोस्तों बात कर लेते हैं विधायक द्वारा उद्धव ठाकरे पर लगाए गए गंभीर आरोप की। खेड़े के विधायक योगेश कदम की गाड़ी का बीते शुक्रवार की रात को एक्सीडेंट हो गया था, आपको पता होगा, जिसमें वो बाल बाल बचे थे। उनकी गाड़ी में डंपर ने पीछे से जोरदार टक्कर मारी थी, जिसकी वजह से कार का पिछला हिस्सा बुरी तरीके से क्षतिग्रस्त हो गया था। इस दुर्घटना में योगेश कदम तो बाल बाल बच गए, लेकिन उनके ड्राइवर को जो है और उनका जो अंगरक्षक यानी कि जो सिक्योरिटी गार्ड उनके साथ में मौजूद था, वो मामूली रूप से जख्मी हो गए थे। इस सड़क दुर्घटना को लेकर के विधायक योगेश कदम ने साजिश का शक जताया था। योगेश कदम ने कहा कि जिस तरीके से यह सड़क दुर्घटना हुई है वो कोई मामूली बात नजर नहीं आती, बल्कि इसमें बड़ी साजिश नजर आती है। उन्होंने कहा कि मेरी कार के पीछे पुलिस की सिक्योरिटी वाली गाड़ी थी, बावजूद इसके एक डंपर ने आकर के सीधे मेरी गाड़ी में पीछे से टक्कर मारी और ये कहना लाजमी है कि जब पीछे एक पुलिस की गाड़ी हो साथ में काफिले में, तो फिर उसमें एक्सीडेंट ना होकर के विधायक की गाड़ी में सीधे टक्कर कैसे लगी, आखिर ये कैसे संभव है। योगेश कदम ने कहा कि इस मामले में वो महाराष्ट्र के मुख्यमंत्री एकनाथ शिंदे और उप मुख्यमंत्री devendra fadnavis से मामले की जांच की मांग करेंगे। कभी ठाकरे परिवार के करीबी रहे पूर्व शिवसेना नेता और पूर्व कैबिनेट मंत्री रामदास कदम ने बेटे योगेश कदम की सड़क दुर्घटना को लेकर के उद्धव ठाकरे पर गंभीर आरोप लगाए हैं। उन्होंने शक जताया है कि उद्धव ठाकरे द्वारा योगेश कदम के जीवन को खत्म करने की साजिश रची जा रही है। उन्होंने कहा कि इसके पहले उद्धव ठाकरे द्वारा योगेश कदम के राजनीतिक जीवन को खत्म करने का प्रयास उद्धव ठाकरे कर चुके हैं। इस संबंध में हमने पुलिस विभाग से बातचीत की है, जल्द ही मुख्यमंत्री के समक्ष शिकायत करेंगे, यह विधायक की तरफ से दावा किया। अब दोस्तों हम बात कर लेते हैं congress पार्टी को लगे झटके की। वैसे congress पार्टी को हर रोज झटके पर झटके लगते हैं। अब congress के नेता भी congress को तीन न तेरह में गिनते हुए दिखाई दे रहे हैं। अपने चुने हुए विधायकों के पाला बदलने और कई राज्यों में जीत के बाद भी सत्ता प्राप्त करने में विफल रहने वाली congress पार्टी को एक और बड़ा झटका लगा है। दरअसल नासिक एमएलसी चुनाव में congress ने जिसे टिकट दिया था उसने पर्चा ही नहीं भरा, उनके स्थान पर उनके पुत्र ने निर्दलीय पर्चा भरा है। इसके साथ ही उसने ऐलान किया है कि वो महाविकास अघाड़ी के साथ ही bjp से भी समर्थन की मांग करेंगे। दरअसल नासिक ग्रेजुएट विधान परिषद क्षेत्र से congress ने डॉक्टर सुधीर तांबे को अपना आधिकारिक उम्मीदवार बनाया था, लेकिन नामांकन भरने के आखिरी दिन यानी कि गुरुवार को तीन बजे तक उन्होंने अपना पर्चा भी नहीं भरा। हालांकि पार्टी ने उन्हें एबी फॉर्म भी दिया था। वहीं उनके स्थान पर उनके बेटे सत्यजीत तांबे निर्दलीय के रूप में अपना पर्चा उन्होंने भर दिया है। उन्होंने महाविकास अघाड़ी यानी कि congress, एनसीपी और शिवसेना उद्धव गुट का समर्थन प्राप्त है। हालांकि उन्होंने bjp समेत सभी दलों से अपने लिए समर्थन मांगा है। अब दोस्तों यहां पर समझने वाली बात यह है कि congress पार्टी ने अपने जिस नेता को टिकट दिया था चुनाव लड़ने के लिए, उस नेता को भी इस बात का अंदेशा था कि अगर वो congress पार्टी के टिकट पर चुनाव लड़ता है तो यकीनन तौर पर उसकी हार सुनिश्चित है। तो ऐसे में उन्होंने congress का टिकट दरअसल साइड में रख दिया, congress के टिकट के तहत नामांकन तक दाखिल नहीं किया और निर्दलीय चुनाव लड़ रहे हैं, क्योंकि उन्हें पता है कि हम निर्दलीय चुनाव लड़ करके जितने वोट हासिल कर सकते हैं उससे कई कम वोट मिलेंगे अगर वो congress पार्टी के टिकट पर चुनाव लड़ते हैं। तो ऐसे में congress को ठेंगा दिखाते हुए उन्होंने congress के टिकट से नामांकन तक दाखिल नहीं किया। और सबसे बड़ी बात यह है कि congress पार्टी ने उन्हें एक और मौका दिया, एबी फॉर्म दिया, बावजूद उसके उन्होंने congress पार्टी से चुनाव न लड़ने का फैसला किया, congress पार्टी के टिकट से चुनाव न लड़ने का फैसला किया। और अब वो उनके जो बेटे हैं वो अब दरअसल निर्दलीय तौर पर चुनाव लड़ रहे हैं और ऐसे में उन्होंने भाजपा और अगाड़ी के जितने भी घटक हैं सबसे सीधे तौर पर समर्थन मांगा है। यानी कि congress नेताओं के ये कदम साफ तौर पर दिखाते हैं कि जो नेतृत्व है फिलहाल congress पार्टी का, सोनिया गांधी, प्रियंका गांधी वाड्रा और राहुल गांधी, उनके बस की बात बिल्कुल भी नहीं है नेताओं को कंसोलिडेट करके चलने की, नेताओं को एक साथ अपने साथ लेकर के चलने की। और सबसे बड़ी बात यह है कि congress जिस तरीके से धीरे धीरे गर्त में जाती हुई दिखाई दे रही है और उसके जो नेता हैं उनका ही दरअसल उन पर भरोसा नहीं, उन्हें भी ये कहीं ना कहीं आभास होता है कि अगर वो congress पार्टी के टिकट पर अगर चुनाव लड़ेंगे तो उनकी हार निश्चित है, इसलिए वो congress पार्टी के टिकट से चुनाव तक लड़ना पसंद नहीं कर रहे हैं। बहरहाल जो ये congress पार्टी को झटका लगा है और uddhav thackeray के खिलाफ में जो खेड़े से विधायक उन्होंने गंभीर आरोप लगाया है, गंभीर साजिश रचने का आरोप लगाया है इस एक्सीडेंट के एवज में, और जो लाखों करोड़ों रुपए का अब निवेश होने वाला है, कई लाख करोड़ रुपए का दरअसल महाराष्ट्र में, जिसे लेकर के uddhav thackeray और शरद पवार और congress पार्टी पिछले कई महीनों से हमलावर है। जब से मुख्यमंत्री बने हैं एकनाथ शिंदे, तब से लगातार वो इसके एवज में कहीं ना कहीं एकनाथ शिंदे की सरकार को घेरने की कोशिश कर रहे थे। लेकिन मुझे लगता है कि इस एमओयू पर साइन होने के बाद में, इन तमाम एमओयू पर साइन होने के बाद में, बड़े पैमाने पर निवेश होने के बाद में uddhav thackeray खेमा और शरद पवार का खेमा पूरी तरीके से दंग रह जाएगा। बहरहाल इन तीनों ही मामलों को लेकर के आपकी क्या राय है, आपका क्या पॉइंट ऑफ व्यू है, हमें कमेंट करके जरूर बताएं। जल्द मिलूंगा किसी दूसरे बड़े अपडेट के साथ में, तब तक के लिए धन्यवाद। अगर आप लोग चैनल पर नए हैं तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब कर लें, साइड बने बेल आइकन को भी प्रेस कर लें, ताकि जब भी मैं कोई बड़ा अपडेट लेकर आऊं तो इसकी जानकारी सबसे पहले आपको लगे।